अगर आपको कम समय में कुछ तीखा और क्रिस्पी खाना है तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। बस पाँच मिनट में बनकर रेडी हो जाएगी ये रेसिपी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके स्टफिंग्स तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैं दो कच्चे आलू को अच्छे तरीके से ग्रेट करके धो ली हूँ और फिर मैं इसमें डाली हूँ एक कटा हुआ प्याज, थोड़ी सी कटी हुई गोभी, थोड़ा सा कटा हुआ शिमला मिर्च और फिर मैं इसमें चार से पाँच कटी हुई हरी मिर्च डालूँगी, थोड़ा सा नमक डालूँगी ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और इनके अंदर जितना भी पानी हो वो सब छोड़ दें। तो इसे ढक के छोड़ दें करीबन दो मिनट के लिए। तो देखिए दो मिनट हो गया है और सब्ज़ी पहले से काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। इन सभी सब्जियों को अपने हाथों से दबाते हुए इनके अंदर जितना भी पानी हो वो सब हम निकाल लेंगे और इसे अब हम पकाने वाले हैं। तो पकाने के लिए सबसे पहले गैस पर रखें एक पैन और उसमें डालें एक चम्मच के करीब तेल। तेल तेल डालने के बाद इन सभी सब्जियों को डाल के एक बार मिक्स कर दें और मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम करें और इन्हें करीबन हम दो से तीन मिनट के लिए पकाएँगे ताकि सारे सब्जी कच्चे जो हैं वो अच्छे तरीके से पक जाएँ। तो इसे हम ढक कर छोड़ देते हैं करीबन दो मिनट के लिए और गैस का फ्लेम लो कर देंगे। ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगेगा इन सब्जियों को पकाने में, आपको मुश्किल से आपको दो से तीन मिनट ही लगेगा। तो अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मैं इसमें डाली हूँ गरम मसाला। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद एक बार हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और इसको मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी उबले हुए आलू। तो मैं यहाँ दो आलू को अच्छे तरीके से उबाल के मैश कर ली हूँ। आलू को मैश करते समय ध्यान दीजिएगा कि आलू में थोड़ा सा भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। थोड़ा सा इसमें डाल दे हरा धनिया और थोड़ा सा बस आलू के लिए डाले इसमें नमक, क्योंकि हम लोग सब्ज़ी में पहले ही नमक डाल चुके हैं। तो बस हमें आलू के लिए यहाँ नमक ऐड करके सभी चीज़ों को एक बार हम मिला देंगे और मिलाने के बाद गैस को आप बंद कर दीजिएगा और इस आलू के स्टफिंग्स को हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। ये बिल्कुल ठंडा हो जाए फिर हम आगे के प्रोसेस करेंगे। जब तक आलू ठंडा हो रहा है मैं गैस पे रखूँगी एक कढ़ाई और कढ़ाई में मैं डाली हूँ दो कप के करीब पानी और इसके ऊपर हम रखेंगे स्टीम करने वाला थाली और इसके ऊपर मैं रखूँगी तीन ब्रेड। तो देखिए मैं तीनों ब्रेड को अच्छे तरीके से इसके सारे किनारों को काट ली हूँ और इसे हम बस एक मिनट के लिए स्टीम करेंगे। स्टीम करने से ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है और हम जो रेसिपी बनाने वाले हैं इसको जितना भी बेलिएगा ये बिल्कुल भी फटने वाला नहीं है। तो बस इसे ढक के एक मिनट के लिए स्टीम ज़रूर करें। कितना भी फ्रेश ब्रेड आप इस रेसिपी में इस्तेमाल कर रहे हैं ना, तो अगर आप इस रेसिपी को बनाइएगा बिना स्टीम किए हुए तो ब्रेड काफ़ी फट जाता है। तो एक बार इस तरीके से बनाइए। तो देखिए ब्रेड को अच्छे तरीके से बेलने के बाद इसके ऊपर हम लगा देंगे आलू वाले स्टफिंग्स और कुछ इस तरीके से हम इसे रोल कर लेंगे। तो सभी मैं इसी तरीके से बना के रेडी कर लूँगी। अब मैं लूँगी एक बाउल और उसमें मैं डालूँगी तीन चम्मच करीब कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा मैं इसमें पानी डाल के इसका थिक सा एक बैटर बना के हमें इसे साइड में रख देना होगा।
अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर ना हो तो आप मैदा का इस्तेमाल करें और इतना ही थिक बैटर बना के रेडी करें। तो देखिए मैं यहाँ सभी ब्रेड को अच्छे तरीके से रोल कर ली हूँ। आप जो देख रहे हैं ब्रेड में क्रैक्स आया हुआ है तो ये ब्रेड में पहले से ही था। वहाँ पे कटा हुआ ब्रेड होता है ना तो बिल्कुल उसी तरीके से ये ब्रेड था। तो आप स्टीम करके ज़रूर बनाइएगा इस रेसिपी को। तो अब इसके सेंटर में हम डाल देंगे आइसक्रीम वाला स्टिक। तो पूरा अंदर तक ना डालें, हाफ़ डालें, मतलब हाफ़ इसके अंदर आइसक्रीम का स्टिक डालें। तो सभी में मैं इसी तरीके से डाल के रेडी कर लूँगी। जिन्हें प्लीज़ bread rolls खाना पसंद है ना, कभी इस तरीके से बना के ट्राई कीजिएगा, बहुत अमेजिंग लगता है। तो देखिए अब हम इसे डिप करने वाले हैं कॉर्नफ्लोर में। तो देखिए मैं यहाँ चम्मच से चारों तरफ अच्छे तरीके से लगा दीजिएगा। ये मत सोचिएगा कि सौगी हो जाएगा ब्रेड, बिल्कुल भी कुछ नहीं होने वाला है। तो देखिए मैं इसको अब हाथे से लगाने वाली हूँ अच्छे तरीके से इसे। तो जब ये अच्छे तरीके से कॉर्नफ्लोर में डिप हो जाए तो हम इसे कोट करेंगे ब्रेड क्रम्ब से। तो अच्छे तरीके से चारों तरफ हम ब्रेड क्रम्ब से इसे कोट कर देंगे और कोट करने के बाद सेम तरीके से मैं यहाँ सभी को बना के रेडी कर लूँगी। तो चलिए ये सब तो बन गए, अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए गैस पर रखे तेल, और तेल जब मीडियम गर्म हो जाए तब इसे डालें। ठंडा तेल में बिल्कुल भी मत डालिएगा, नहीं तो रेसिपी पूरा बेकार हो जाएगा। तो जब तेल मीडियम हो तो इसमें डालें, तो एक ही बार में ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि ये स्पेस काफ़ी ज़्यादा लेता है। तो देखिए मैं यहाँ दो ही डाली हूँ और इसको मुश्किल से दो से तीन मिनट ही लगेगा आपको फ्राई करने में। तो जब ये थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए तो हम इसे निकाल देंगे। तो देखिए आपको दिख रहा है ना, बिल्कुल कहीं से भी ये खुला नहीं है ब्रेड। तो इसे हम इस तरीके से निकाल देंगे ताकि इनके अंदर जितना भी ऑयल गया है वो सभी निकल जाए। तो इसको उल्टा इस तरीके से कर दीजिएगा तो सारे ऑयल्स निकल जाएंगे। तो लीजिए बन के तैयार हो गया है हमारा नए तरीके से bread rolls. तो कभी नहीं ट्राई किए हैं तो इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये टमाटो केचप या फिर ग्रीन चटनी किसी के साथ भी बहुत अमेजिंग लगता है। तो चलिए रेसिपी कैसी लगी हो कमेंट में बताइएगा। अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।